जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन परिवार RS STUDY TRICK परिवार में। और जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हो और आप सभी को पता है कि अपनी Ram Singh Yadav की थ्योरी बुक चल रही है, जिसके हमने गणित के सभी प्रश्न कंप्लीट कर लिए थे। और आज हम बात करेंगे जीव विज्ञान से संबंधित जितने भी प्रश्न दिए गए हैं उन सभी की। इसके बाद में एक दिन हम भौतिक विज्ञान के प्रश्न करेंगे और एक दिन रसायन विज्ञान के करेंगे, फिर एक दिन हम जीके के सभी क्वेश्चन कंप्लीट कर लेंगे और इस तरह ये पुस्तक भी आपकी कंप्लीट हो जाएगी। इससे पहले हमने Ram Singh Yadav की पुस्तक के पूरे 50 पेपर सेट किए थे और हेराल्ड पुस्तक के भी पूरे 50 पेपर सेट किए थे। यदि वो आप देखना चाहते हो तो उनकी प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या फिर आप चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो, वहाँ पर भी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा आपकी जो गणित और रीजनिंग वाली क्लास चल रही है वो कंटिन्यू चलती रहेगी। तो रोजाना समय पर वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की पल पल की अपडेट आप तक समय पर पहुंचती रहे। साथ ही इन सभी की पीडीएफ फाइल और अनेक प्रकार के नोट्स प्राप्त करना चाहते हो तो आज ही हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर दिया गया है। साइंस का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और स्वास्थ्य विज्ञान से संबंधित जितने भी प्रश्न बनेंगे उन सभी का अध्ययन हम आज के वीडियो में करेंगे। तो आज दिया गया पहला क्वेश्चन की एक कोशिकीय जीव है। एक कोशिकीय जीव कौन कौन से है? आपका एक तो होता है अमीबा, इसके अलावा होता है पैरामीशियम और इसके अलावा एक होता है युगलिना। ये तीनों जीव एक कोशिकीय होता है और पैरामीशियम एक ऐसा जीव है जिसकी आकृति पैर की चप्पल के समान होती है। तो ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। इनमें से कौन सा है? अमीबा है। इसके अलावा मेंढक, मछली और आपका केंचुआ, ये तीनों कौन से होते हैं? ये असमतापी वर्ग के प्राणी है। मेंढक, मछली और एक आपका केंचुआ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि निम्न में से किसे कोशिका का शक्तिगृह के नाम से जाना जाता है? कोशिका का शक्तिगृह या कोशिका का पावर हाउस जिसमें ऊर्जा बनती है वो कौन सा होता है? माइटोकॉन्ड्रिया होता है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी जीवित कोशिका की प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, किस प्रकार की होती है? अपारगम्य होती है, चयनित पारगम्य, पारगम्य या अर्धपारगम्य। तो यदि आपके ऑप्शन में चयनित पारगम्य ऑप्शन दिया गया है तो ऑप्शन चयनित पारगम्य ही राइट होगा, और यदि यह नहीं दिया गया है तो कौन सा राइट होगा? यदि यह नहीं दिया गया है तो अर्धपारगम्य इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीएनए कहाँ मौजूद होता है? आरएनए में, न्यूक्लियस में, प्लाज्मा में या न्यूक्लिक एसिड में? तो डीएनए कहाँ होता है आपका? डीएनए आपके न्यूक्लियस में होता है। ऑप्शन बी में न्यूक्लियस दिया गया तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य मनुष्य की कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है?
छत्तीस, छियालीस, अड़तालीस या सैंतालीस। तो सामान्य मनुष्य के कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या होती है छियालीस, जो कि कितने जोड़ी होती है? तेईस जोड़ी होती है, जिनमें से बाईस जोड़ी तो समान गुणसूत्र होते हैं और एक जोड़ी आपके लिंग गुणसूत्र होते हैं जो मेल और फीमेल में अलग अलग होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोशिका विभाजन निम्न में से किस प्रक्रिया से होती है? हिट्रोसिस, युग्मन, माइटोसिस या इनमें से कोई नहीं। तो कोशिका विभाजन आपके माइटोसिस प्रक्रिया से होती है। ऑप्शन सी में माइटोसिस है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल वर्णक एंथोसाइनिन निम्न में से होता है? क्लोरोप्लास्ट, माइटोकॉन्ड्रिया, वैक्यूल्स या इनमें से कोई नहीं। तो लाल वर्णक एंथोसाइनिन कौन होता है? क्लोरोप्लास्ट होता है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन आपके स्लाइडन और टी स्वान ने किया था। और टी स्वान का पूरा नाम क्या? थियोडर स्वान है। ऑप्शन बी राइट होगा यहाँ पे। रॉबर्ट ब्राउन ने तो क्या किया था? रॉबर्ट ब्राउन ने आपके केंद्रक की खोज की थी और कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एटीपी क्या है? एटीपी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट है, टेट्राफॉस्फेट नहीं है, ट्राइफॉस्फेट भी नहीं है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट है। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीव की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई कौन होती है? प्रत्येक सजीव की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई कोशिका होती है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूखे हुए किशमिश पानी में डालने पर फूल जाते हैं, ये किसे दर्शाता है कि बाह्य विलयन अल्प परासारी है, बाह्य विलयन अति परासारी है, या फिर बाह्य विलयन समपरासारी है, या किशमिश की सतह अपारगम्य होती है। तो ये किसे दर्शाते हैं? ऑप्शन बी राइट होगा, बाह्य विलयन अति परासारी होता है, इसीलिए किशमिश पानी में डालने पर फूल जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बडिंग इनमें से किसे अवशोषित करते हैं? यीस्ट को अवशोषित करते हैं और ये क्या होते हैं? फफूंद होते हैं। ऑप्शन सी राइट होगा। ये लो क्वेश्चन भी आ गया, बडिंग यीस्ट है क्या है? फफूंद है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, पत्तियां किसके कारण हरी होती है? हरित लवक, पानी, जाइलम या प्रकाश। तो पत्तियां आपके हरित लवक के कारण हरी होती है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। और जाइलम क्या करता है? जाइलम जड़ों में उपस्थित होता है, जो कि जड़ों से पौधों के अन्य भागों तक पानी का परिवहन करता है। जाइलम एक ऊतक होता है। पौधों में दो प्रकार के ऊतक होते हैं, एक जाइलम और एक फ्लोएम। फ्लोएम क्या करता है? फ्लोएम आपके पत्तियों से भोजन को अन्य भागों तक पहुंचाता है और जाइलम आपके जड़ों से पानी को अन्य भागों तक पहुंचाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस उत्प्रेरक की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण होता है? प्रकाश संश्लेषण किसकी उपस्थिति में होता है? क्लोरोफिल की उपस्थिति में होता है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, हरे पौधे की पत्ती में उपस्थित क्लोरोफिल की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जाइलम और फ्लोएम के बीच पाए जाने वाले तंतु को क्या कहते हैं? जाइलम और फ्लोएम क्या होते हैं? दो ऊतक होते हैं पौधे में पाए जाने वाले, और इनके बीच के तंतु को क्या कहते हैं? कैम्बियम कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट है, पौधे में पाए जाने वाले जाइलम निम्न कार्य के लिए जिम्मेदार होता है। ये लो अभी अभी बताया था आपको, क्या करता है जाइलम? जाइलम आपके जड़ों से पानी को पौधे के अन्य भागों तक पहुंचाता है। तो क्या करता है? पानी का परिवहन करता है। ऑप्शन ए राइट होगा। और आहार का परिवहन कौन करता है? पत्तियों से भोजन को अन्य भागों तक कौन पहुंचाता है? फ्लोएम पहुंचाता है। तो आहार का परिवहन फ्लोएम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लोरोफिल कहाँ होता है? क्लोरोफिल आपके पत्ती में होता है और पत्ती के निचले भाग में जो छिद्र होते हैं उन्हें स्टोमाटा कहते हैं। ठीक है, तो स्टोमेटा कहाँ होते हैं? पत्ती के निचले भाग में होता है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वनस्पतियों में किससे पानी का बहाव होता है? ये लो अभी अभी बताया था आपको। जाइलम तो क्या करता है? जाइलम जल का परिवहन करता है, तो पानी का बहाव जाइलम से ही होता है। और फ्लोएम क्या करता है? भोजन का परिवहन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधे प्रकाश संश्लेषण के समय कौन सी गैस ग्रहण करते? यदि सूर्य का प्रकाश उपस्थित होता है और प्रकाश संश्लेषण के समय कौन सी गैस ग्रहण करते हैं? ये कार्बन डाइऑक्साइड तो ग्रहण करते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधे में हरा रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? क्लोरोफिल के कारण होता है, अभी अभी आपको बताया भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वनस्पति जगत का अध्ययन करने वाला विज्ञान क्या कहलाता है? माइकोलॉजी, बॉटनी, जूलॉजी या सिस्मोलॉजी? तो सिस्मोलॉजी क्या होता है? सिस्मोलॉजी में भूकंपों का अध्ययन किया जाता है और भूकंप को मापने वाले यंत्र को सिस्मोग्राफ कहा जाता है। जूलॉजी में जंतु विज्ञान का अध्ययन किया जाता है और बॉटनी में वनस्पति विज्ञान का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन बी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा तत्व या रसायन पौधों से प्राप्त होता है? कुनेन, एस्पिरिन, इंसुलिन या इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा प्राप्त होता है? कुनेन। और किस पौधे से प्राप्त होता है? सिनकोना वृक्ष की छाल से प्राप्त होता है कुनेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भिंडी का वानस्पतिक नाम क्या है? तो भिंडी का वानस्पतिक नाम होता है हिबिस्कस स्क्यूलेटस। ऑप्शन बी में दिया गया तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। तंबाकू में मनुष्य को हानि पहुंचाने वाला पदार्थ कौन सा होता है? एंजाइम, निकोटीन, मार्फिन या इनमें से कोई नहीं। तो तंबाकू में हानिकारक पदार्थ होता है कौन सा? निकोटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोटोसिंथेसिस क्या होती है? फोटोसिंथेसिस पेड़ों में एक खाना बनाने की प्रक्रिया होती है। ऑप्शन बी में दिया गया तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मछलियां किसके द्वारा सांस लेती है? त्वचा, गलफड़े, फेफड़े या इनमें से कोई नहीं। तो मछलियां आपके गलफड़ों या गिल्स के द्वारा श्वसन क्रिया करती है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा।
नेक्स्ट दिया गया कि निम्न में से कौन मानव शरीर की गतिविधियों को नियंत्रित करता है? तो शरीर की गतिविधियों को कौन नियंत्रित करता है? मस्तिष्क करता है। ऑप्शन ए राइट होगा। उड़ने वाले एकमात्र स्तनधारी जंतु का नाम बताइए। उड़ने वाला एकमात्र स्तनधारी कौन सा होता है? चमगादड़ होता है। और वहेल भी क्या है? स्तनधारी है जो जलीय जीव भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेंढक का हृदय कितने कक्षों का बना हुआ है? तीन कोष्ठीय बना हुआ है। और मनुष्य का हृदय चार कक्षों का बना हुआ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फीताकृमि किस क्लास में आता है? तो फीताकृमि किस क्लास में आता है? सिस्टोडा, ट्रीमेटोडा, सक्टोरिया या रेप्टाइल। तो किस क्लास में आता है फीताकृमि? आपके सिस्टोडा में आता है। ऑप्शन ए राइट होगा। वहेल एक क्या होता है? वहेल एक अभी अभी आपको बताया स्तनधारी है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। ऊंट पानी का संग्रहण किस अंग में करता है? गर्दन में, पेट में, पूरे शरीर के टिश्यूओं में या कुबड़ में? तो कुबड़ में तो क्या करता है? ऊंट वसा का संग्रहण करता है। तो पानी का संग्रहण किस में करता है? पूरे शरीर के टिश्यूओं में करता है। ऑप्शन सी राइट होगा। कीटों में श्वसन अंग का कार्य कौन करता है? तो कीटों में श्वसन अंग का कार्य कौन करेगा? श्वास नली, फुफ्फुस, त्वचा या हृदय। तो कीटों में श्वसन अंग का कार्य श्वास नली करती है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। निम्न में से कौन सा प्राणियों का समूह असमतापी प्राणियों से संबंधित है? पहले क्वेश्चन में आपको बताया था कौन कौन सा था, एक तो मछली, मेंढक और केंचुआ। ऑप्शन सी में दिया गया तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्तनधारी जीव किससे विकसित हुए? सरीसृप से, उभयचर से, मछलियों से या इनमें से कोई नहीं? तो स्तनधारी जीव आपके सरीसृप से विकसित हुई है। ऑप्शन नंबर ए में दिए गए हैं तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी हड्डी मानव शरीर के टांग में पाई जाती है? तो यह आपके मानव शरीर से संबंधित प्रश्न है जो आगे आएंगे। तो मानव के टांग में कौन कौन सी हड्डियां पाई जाती है? टांग में आपके कूल्हे से लेकर घुटने तक जो हड्डी पाई जाती है, जो शरीर की सबसे लंबी हड्डी मानी जाती है, और वो कौन सी होती है? फीमर होती है। यहाँ पे फीमर ऑप्शन ए में दिया गया तो ऑप्शन ए राइट होगा। इसके अलावा टांग में घुटने से लेकर टखने तक दो हड्डियां पाई जाती है जिनका नाम होता है टीबिया और फिबुला। और उसी प्रकार आपके हाथ में कोहनी से लेकर कलाई तक दो हड्डियां पाई जाती है जिनका नाम होता है एक का रेडियस और दूसरी का अल्ना। और जिस प्रकार पैर में फीमर पाई जाती है आपके कूल्हे से लेकर घुटने तक, उसी प्रकार हाथ में आपके कंधे से लेकर कोहनी तक एक हड्डी पाई जाती है जिसका नाम होता है ह्यूमरस। और पैर में आपके घुटने में एक त्रिभुजाकार हड्डी पाई जाती है जिसका नाम होता है पटेला। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया कि मनुष्य के शरीर में सबसे लंबी हड्डी कौन सी? अभी अभी बताया था कौन सी होती है, जो कूल्हे से लेकर घुटने तक होती है वो फीमर होती है, जो सबसे लंबी हड्डी होती है। ह्यूमरस कहाँ होती है? कंधे से लेकर कोहनी तक। और रेडियस और अल्ना अभी अभी बताया था आपको कहाँ होती है? हाथ में होती है, जो कोहनी से कलाई तक होती है। और टीबिया और फिबुला पैर में होती है, जो घुटने से टखने तक होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, शरीर में सबसे मजबूत पेशी किसकी होती है? जबड़े की, जांघ की, छाती की या कान की? तो सबसे मजबूत पेशी आपके जबड़े की होती है, ऑप्शन ए राइट होगा। किस दांत के तीन जड़ें होती है? तो तीन जड़ों वाला दांत कौन सा होता है? प्रीमोलर, मोलर, इंसाइजर या केनाइन। तो किस दांत की होती है तीन जड़ें? आपके मोलर के होती है, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, जिसे हिंदी में चवर्णक भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसके पाचन में लार मदद करती है? तो लार आपके स्टार्च या मंड के पाचन में मदद करती है, ऑप्शन डी में दिया गया, ऑप्शन डी राइट होगा। मनुष्य के मस्तिष्क का औसत वजन क्या होता है? एक किलोग्राम, बारह सौ ग्राम, बारह सौ पचास ग्राम या पंद्रह सौ ग्राम। तो वैसे देखें तो मनुष्य के वजन मस्तिष्क का औसत वजन लगभग चौदह सौ ग्राम होता है, परंतु यहाँ पे चौदह सौ ऑप्शन में नहीं है तो इसका पंद्रह सौ राइट आंसर होगा। महिलाओं के मस्तिष्क का वजन इससे थोड़ा कम होता है, जो कि लगभग बारह सौ पचास ग्राम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डेंड्राइट्स किस में पाए जाते हैं? पट्टीदार मांसपेशी, खून, न्यूरॉन या कार्डियक मांसपेशी। तो किस में पाए जाते हैं? डेंड्राइट आपके न्यूरॉन में पाए जाते हैं, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? सबसे बड़ी हड्डी होती है आपकी फीमर। सबसे बड़ी ग्रंथि की बात करें तो वो यकृत या लीवर होती है। और सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? वो त्वचा होता है, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि मनुष्य के शरीर में पानी की मात्रा कितनी होती है? चालीस प्रतिशत, पैंसठ प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत या फिर अस्सी प्रतिशत। तो मनुष्य के शरीर में पानी की मात्रा होती है आपके पैंसठ प्रतिशत। किस ऑप्शन में दिया गया पैंसठ प्रतिशत? ऑप्शन बी में दिया गया, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होने वाला है। निम्न का नाम बर्थ कैनाल दिया गया, किसका दिया गया? वेजाइना, यूटेरस, यूरेथ्रा या इनमें से कोई नहीं। तो बर्थ कैनाल इनमें से वेजाइना का नाम दिया गया, ऑप्शन ए में दिया गया वेजाइना, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चेहरे में कितनी हड्डियां होती है? बीस, चौदह, तेरह या बारह। तो चेहरे में कितनी हड्डियां होती है? चेहरे में चौदह हड्डियां होती है। और मनुष्य का हृदय किसका बना हुआ होता है? अब सॉरी कितने भागों का बना हुआ होता है? अभी अभी आपको जब मेंढक का बताया था तीन भागों का, तो मनुष्य का भी बताया था कितने का होता है? चार का। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हार्मोन का उपयोग किया जाता है, किसके लिए किया जाता है? हार्मोन का उपयोग मेटाबॉलिक कार्य के लिए, रोगों से बचाव के लिए, ऊर्जा उत्पादन के लिए, पाचन व पुनः उत्पादन के लिए। तो हार्मोन का उपयोग किया जाता है आपके मेटाबॉलिक कार्यों के लिए, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे कठोर हिस्सा कौन सा होता है? डेंटाइन, इनेमिल, केराटिन या हड्डी। तो सबसे कठोर कौन सा होता है? इनेमिल होता है, जो दांतों पर पाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? मनुष्य का वैज्ञानिक नाम होता है होमोसेपियंस। ऑप्शन बी में दिया गया तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। शरीर तंत्र प्रणाली को निम्न में से कौन नियंत्रित करता है? अभी अभी एक क्वेश्चन आया था, हूबहू क्वेश्चन दिया गया, कौन नियंत्रित करता है? मस्तिष्क नियंत्रित करता है। आप बोलोगे मस्तिष्क तो ऑप्शन में भी नहीं है, तो ऑप्शन डी भी तो दिया गया, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन मानव उत्पत्ति तंत्र का भाग है? तो मानव उत्पत्ति तंत्र का भाग कौन सा होगा? बच्चेदानी, पेशाबदानी, अंडकोश या इनमें से कोई नहीं। तो उत्पत्ति तंत्र का भाग होगा आपका बच्चेदानी, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। वयस्क आदमी का दिल एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? पचास, बहत्तर, एक सौ आठ या इनमें से कोई नहीं। तो वयस्क आदमी का दिल एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। आप सभी जानते हो इस क्वेश्चन का उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन, यकृत की सिरोसिस का कारण होता है कौन होता है? कोकीन, एल्कोहल, एलएसडी या मार्फिन। तो क्या होता है यकृत की सिरोसिस का कारण? सिरोसिस एल्कोहल का कारण होता है, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। एक्यूपंक्चर क्या है? एक्यूपंक्चर होता है आपका सुइयों के माध्यम से उपचार विधि, ऑप्शन सी में दिया गया तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। चर्म की ऊपरी परत को क्या कहा जाता है? चर्म की ऊपरी परत को कहा जाता है आपके एपिडर्मिस कहा जाता है। और त्वचा के अध्ययन को क्या कहा जाता है? डर्मेटोलॉजी कहा जाता है। और शरीर का सबसे बड़ा अंग भी कौन सा होता है? त्वचा होता है। मनुष्य के शरीर में कशेरुकाएं कितनी होती है? तो कशेरुकाओं की संख्या होती है आपके तैंतीस, ऑप्शन ए में दिया गया तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। यूरिया कहाँ तैयार होता है? तो यूरिया होता है आपके गुर्दा में, जिगर में, पित्ताशय में या मूत्राशय में। तो कहाँ तैयार होता है? जिगर में तैयार होता है, ऑप्शन बी में दिया गया तो ऑप्शन बी राइट होगा। मनुष्य में कितनी हड्डियां पाई जाती है? दो सौ पिचहत्तर, दो सौ छह, दो सौ या एक सौ छह। तो मनुष्य में दो सौ छह हड्डियां पाई जाती है। और इसमें आपके लिए कंकाल तंत्र से संबंधित एक वीडियो बनाया गया है जिसमें सभी दो सौ छह हड्डियां एक एक गिनवाई गई है आपसे, ठीक है। यदि वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जाकर देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, सबसे बड़ा अंग कौन सा है और सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है, इन तीनों के बारे में हम चर्चा कर चुके हैं, तो आप जानते होंगे आशा है। तो इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। नेक्स्ट क्वेश्चन, मांसपेशियां थकान अनुभव करती है क्योंकि उसमें किसका जमाव हो जाता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का, यूरिक अम्ल का, साइट्रिक अम्ल का या लैक्टिक अम्ल का? तो किसका जमाव हो जाता है? लैक्टिक अम्ल का जमाव हो जाता है, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। और लैक्टिक अम्ल किस में पाया जाता है? लैक्टिक अम्ल आपके दही में पाया जाता है। और दूध को दही में कौन सा बैक्टीरिया परिवर्तित करता है? तो दूध को दही में आपको लैक्टोबैसिलस नामक बैक्टीरिया परिवर्तित करता है। इंसुलिन शरीर में किस अंग से स्रावित होता है? फेफड़ों से, यकृत से, अग्न्याशय से या गुर्दा से? तो किससे स्रावित होता है? इंसुलिन आपके अग्न्याशय से स्रावित होता है, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। और अग्न्याशय क्या होती है? अग्न्याशय एक मिश्रित ग्रंथि होती है।
जो आपके हार्मोन्स भी स्रावित करती है और एंजाइम भी करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाल, नाखून और पंजा किसके बने होते हैं? विटामिन, वसा, प्रोटीन या लोहा? तो बाल, नाखून और पंजा आपके प्रोटीन के बने होते हैं। ऑप्शन सी में प्रोटीन है तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मिनट, ऑल्फैक्टोरी रिसेप्टर्स संबंधित है, किससे संबंधित है? सूंघने की शक्ति से संबंधित है, छूने की शक्ति, देखने की शक्ति या सुनने की शक्ति? तो ऑल्फैक्टोरी रिसेप्टर्स किससे संबंधित है? आपके सूंघने की शक्ति से संबंधित है। ऑप्शन ए में दिया गया तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेरिबेलम नियंत्रण करता है, किसका करता है? शरीर के संतुलन को नियंत्रित करता है सेरिबेलम, जो कि मस्तिष्क का एक भाग है। ऑप्शन नंबर सी में दिया गया, ऑप्शन सी राइट होगा। निम्न में से कौन सा अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है? पिट्यूटरी, थायराइड, एड्रिनल या पेनक्रियाज? तो आपकी पीयूष ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि और एड्रिनल ग्रंथि तीनों क्या अंतःस्रावी ग्रंथि है, परंतु पेनक्रियाज क्या है? पेनक्रियाज अंतःस्रावी नहीं है, बहिर्स्रावी ग्रंथि है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यकृत भोजन को किस रूप में संचय करता है? ग्लूकोज, ग्लाइकोजन, एल्ब्यूमिन या एटीपी? तो किसके रूप में संचय करता है? ग्लाइकोजन के रूप में संचय करता है। ऑप्शन बी में दिया गया, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लीवर या यकृत का मुख्य कार्य क्या होता है? रक्तदाब नियंत्रण, पाचन क्रिया, रक्त साफ करना या श्वास नियंत्रण करना। तो रक्त का शुद्धिकरण तो कहाँ पर होता है? रक्त का शुद्धिकरण तो होता है आपके गुर्दे या किडनी में होता है। तो यकृत का मुख्य कार्य क्या होता है? पाचन क्रिया होते हैं। ऑप्शन नंबर बी में दिया गया, ऑप्शन बी राइट होगा। एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है? यदि पैमाना दिया गया फ़ारेनहाइट पे तो होता है आपके अट्ठानवे पॉइंट चार डिग्री फ़ारेनहाइट, और यदि दिया गया सेल्सियस पे तो होता है छत्तीस पॉइंट नौ डिग्री सेल्सियस, और यदि केल्विन पे दिया गया है तो तीन सौ दस केल्विन। ठीक है, किस में दिया गया? यहाँ पे फ़ारेनहाइट पे है तो अट्ठानवे पॉइंट चार डिग्री फ़ारेनहाइट ऑप्शन बी में दिया गया, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एंजाइम क्या होते हैं? कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, प्रोटीन्स होते हैं, फैटी एसिड्स होते हैं या न्यूक्लिक अम्ल होते हैं। तो क्या होते हैं एंजाइम? आपके प्रोटीन्स होते हैं। ऑप्शन बी में दिया गया, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से गाय का दूध किस विटामिन का प्रमुख स्रोत होता है? तो गाय का दूध आपके विटामिन ए का प्रमुख स्रोत होता है। ऑप्शन ए में ए दिया गया तो ऑप्शन ए राइट होगा। रिकेट्स किसकी कमी के कारण होता है? रिकेट्स या जिसे हम सूखा रोग भी कहते हैं, जिसे अस्थि मृदुता भी कहते हैं, किसकी कमी के कारण होता है? विटामिन डी की कमी के कारण होता है। और विटामिन डी का प्रमुख स्रोत क्या होता है? सूर्य का प्रकाश होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया, विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? रतौंधी, स्कर्वी, बेरी बेरी या रिकेट्स। तो रिकेट्स की तो हम चर्चा कर चुके हैं, विटामिन डी की कमी से होता है। बेरी बेरी विटामिन बी की कमी से होता है, रतौंधी विटामिन ए की कमी से होता है। तो कौन सा बच गया? स्कर्वी रोग होता है जो दांतों और मसूड़ों से संबंधित होता है, विटामिन सी की कमी से होता है। इसके अलावा दांतों और मसूड़ों से संबंधित एक रोग और होता है जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम कहते हैं पायरिया। पायरिया रोग भी किससे संबंधित है? दांतों और मसूड़ों से संबंधित है। एंटी इरेक्टाइल विटामिन का नाम बताइए, कौन सा विटामिन है anti erectile? Vitamin E, vitamin A, vitamin K या विटामिन डी। तो कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, विटामिन ई इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के में खून की कमी का कारण कौन सा होता है? Vitamin C, vitamin B बारह, विटामिन ए या विटामिन कौन सा दिया गया डी। तो खून की कमी का कारण होता है विटामिन बी बारह, जिसमें कौन से धात्विक पदार्थ होता है? लोह होता है या आयरन होता है। और किस में उपस्थित होता है विटामिन बी बारह? हीमोग्लोबिन में उपस्थित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? एसिटिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, एस्कॉर्बिक अम्ल या इनमें से कोई नहीं। तो विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक अम्ल, ऑप्शन सी राइट होगा। सूर्य का प्रकाश कौन सा विटामिन उत्पन्न करता है? अभी अभी आपको बताया था कौन सा होता है, विटामिन डी होता है। मनुष्य द्वारा स्वसंश्लेषित विटामिन भी विटामिन डी होता है। निम्न में से किस विटामिन में धातु होती है? अभी अभी आपको बताया कौन से में होती है, विटामिन बी बारह में होता है, आयरन होता है। और इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? एनीमिया रोग होता है, या हम कह सकते हैं खून की कमी होती है। चर्बी में कौन से विटामिन घुलते हैं? चर्बी अर्थात वसा में घुलनशील विटामिन, तो केवल दो विटामिन ऐसे है, बी और सी, जो जल में घुलनशील होते हैं, बाकी ए, डी और के किस में होते हैं? वसा या चर्बी में घुलनशील होते हैं। ऑप्शन बी राइट होगा। यीस्ट मुख्य स्रोत है, किसका स्रोत है yeast? Vitamin C, vitamin A, riboflavin या फिर विटामिन डी। तो यीस्ट किसका स्रोत होगा? ऑप्शन नंबर इसका सी राइट होने वाला है, राइबोफ्लेविन का मुख्य स्रोत है। एक मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन, गाजर में कौन सा विटामिन होता है? Vitamin C, vitamin D, vitamin A या विटामिन बी। तो गाजर में कौन सा विटामिन होता है? विटामिन ए पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है आपकी स्क्रीन पर कि निम्न में से कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील है। तो अभी अभी बताया था आपको वसा में कौन कौन से होते हैं और जल में कौन कौन से होते हैं। तो बी और सी किस में होते हैं? जल में घुलनशील होते हैं, और विटामिन डी दिया गया है तो ये वसा में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? इसके बारे में भी हम चर्चा कर चुके हैं, विटामिन बी की कमी से होता है। मसूड़ों से संबंधित बीमारी कौन सी होती है? स्कर्वी होती है, विटामिन सी की कमी से होती है, इसके बारे में भी हम चर्चा कर चुके हैं।
मसूड़ों में खून आना फिर से आ गया, किसकी कमी से होता है? विटामिन सी की कमी से। कौन सा रोग होता है? स्कर्वी रोग होता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक अम्ल होता है। विटामिन सी के स्रोत होते हैं खट्टे फल। और विटामिन एक सी एकमात्र ऐसा विटामिन है जिसका कोई भी मांसाहारी स्रोत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? ए की कमी से रतौंधी रोग होता है, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। प्लेग किसके कारण होता है? प्लेग चूहों के द्वारा फैलने वाली बीमारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संतुलित आहार में क्या क्या होते हैं? संतुलित आहार में आपके प्रोटीन होता है, विटामिन होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, ये सभी होते हैं। ऑप्शन डी राइट होगा। जब भोजन को लंबे समय तक पकाया जाता है तो क्या नष्ट हो जाते हैं? भोजन को लंबे समय तक पकाने से प्रोटीन नष्ट हो जाते हैं। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि निम्न में से सबसे अधिक प्रोटीन किस में पाई जाती है? अंडे में, दाल में, दूध में या मूंगफली में? तो सर्वाधिक प्रोटीन किस में पाई जाती है? दालों में पाई जाती है। ऑप्शन बी राइट होगा। मानव शरीर को कौन सा खाद्य पदार्थ सबसे अधिक ऊर्जा देने की क्षमता रखता है? तो सर्वाधिक ऊर्जा किससे मिलती है? तुरंत ऊर्जा तो आपके कार्बोहाइड्रेट से मिलती है, परंतु सर्वाधिक ऊर्जा वसा से मिलती है। ऑप्शन बी राइट होगा। प्रोटीन का पाचन कहाँ पर होता है? प्रोटीन का पाचन बड़ी आंत में, छोटी आंत में, मुख में या यकृत में? तो कहाँ पर होता है प्रोटीन का पाचन? आपके छोटी आंत में होता है। ऑप्शन बी में दिया गया तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। ग्लूकोज क्या होता है? वसा, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स या इनमें से कोई नहीं? तो ग्लूकोज होता है आपके कार्बोहाइड्रेट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया, तंबाकू का मुख्य घटक क्या होता है? इसके बारे में भी हम चर्चा कर चुके हैं। तंबाकू में हानिकारक घटक पाया जाता है जिसका नाम है निकोटीन। आहार श्रृंखला की शुरुआत के लिए क्या अनिवार्य? आहार श्रृंखला की शुरुआत कहाँ से होती है? पेड़ पौधों से शुरुआत होती है। तो आहार श्रृंखला की शुरुआत के लिए हरे पौधे अनिवार्य, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। निम्न में से सबसे अच्छा प्रोटीन का स्रोत कौन सा होता है? सबसे अच्छा प्रोटीन के स्रोत की बात करें तो वो कौन सा होता है? मछली होता है। मछली में सर्वाधिक प्रोटीन होता है। यकृत द्वारा स्राव किया गया बाइल कहाँ जमा होता है? यकृत द्वारा स्राव किया गया बाइल आपके कहाँ पर होगा? यकृत में, गाल ब्लैडर में, फेफड़े में या इनमें से कोई नहीं? तो ये गाल ब्लैडर में जमा होता है, ऑप्शन बी में दिया गया, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। निम्न में से किस में कार्बोहाइड्रेट सबसे अधिक पाया जाता है? सब सर्वाधिक कार्बोहाइड्रेट्स आपके चावल में पाया जाता है, ऑप्शन ए में दिया गया चावल, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हीमोग्लोबिन का मुख्य अंश क्या है? अभी अभी हम चर्चा कर चुके हैं कौन सा विटामिन होता है? विटामिन बी बारह होता है और क्या होता है? लोहा होता है, ऑप्शन बी राइट होगा। और कमी से कौन सा रोग होता है? एनीमिया रोग होता है। लाल वर्ण ला, लाल कणिकाओं के निम्न में से पाया जाता है, किस में पाया जाता है? हीमोग्लोबिन, एंथोसाइनिन, जेंथोफिल या केरोटिन? तो किस में होता है? हीमोग्लोबिन में, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसके कारण रक्त का रंग लाल होता है? हीमोग्लोबिन के कारण ही रक्त का रंग लाल होता है। अशुद्ध रक्त कहाँ बहता है? ये अच्छा क्वेश्चन है। अशुद्ध रक्त और शुद्ध रक्त की बात करें तो शुद्ध रक्त आपके धमनियों में बहता है और अशुद्ध रक्त शिराओं में बहता है। ऑप्शन बी राइट होगा। परंतु यदि बात आए पल्मोनरी धमनी और पल्मोनरी शिरा में, शिरा में अशुद्ध रक्त बहता परंतु पल्मोनरी शिरा में शुद्ध रक्त बहता, और धमनियों में शुद्ध रक्त बहता परंतु पल्मोनरी धमनियों में कौन सा रक्त बहता है? अशुद्ध रक्त बहता है। और गुर्दे में क्या होता है? गुर्दे में रक्त का शुद्धिकरण होता है। खून किस अंग में शुद्ध होता है? ये लो क्वेश्चन आ गया अभी अभी। शुद्धिकरण किस में होता है? गुर्दे या किडनी या वृक्क में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि बी समूह के व्यक्ति को रक्त की आवश्यकता होती है तो निम्न में से एक रक्त समूह का रक्त प्रदान किया जाएगा, कौन कौन से के? तो बी समूह का व्यक्ति है तो एक तो बी का तो लेगा ही, ये तो कन्फर्म है। इसके अलावा एक रक्त समूह ऐसा है जो आपका सर्वदाता होता है, जो सभी को देता रहता है, वो कौन सा होता है? ए तो सॉरी ओ होता है, तो ओ का और बी का ले सकता है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। और ए बी क्या होता है? ए बी सर्वग्राही होता है, ये किसी का भी ले सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रुधिर एक उत्तक होता है। रुधिर कौन सा उत्तक होता है? तरल संयोजी उत्तक होता है। यहाँ पे संयोजी उत्तक ऑप्शन में दिया गया तो संयोजी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, और रुधिर वर्ग वाले व्यक्ति में होता है, क्या होता है? और रुधिर वाले व्यक्ति में आपके एंटीबॉडी तो ए और बी दोनों होती है, परंतु एंटीजन कोई भी नहीं होता, इसीलिए ये सर्वदाता होता है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। और यदि आपका रक्त समूह ए बी है तो इसमें क्या होगा? दोनों एंटीजन होगा परंतु एंटीबॉडी नहीं है एक भी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामान्यतः मनुष्य का रक्तचाप कितना होता है? सामान्यतः मनुष्य का रक्तचाप होता है आपके 120 80 एम एम। रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है? ये फिर से क्वेश्चन आ गया, बार बार आ गया, तो इसका आपका उत्तर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देना, आपको दो तीन बार बता चुके हैं इसी वीडियो में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि हीमोग्लोबिन में कौन सा खनिज लवण पाया जाता है? ये भी बार बार आ गया, कौन सा पाया जाता है? लोहा पाया जाता है। ओटरी के लिए क्या सही है? मोटी दीवार का जिसमें खून उच्च चाप के साथ बहता है, या फिर पतले दीवार का खून निम्न चाप के साथ बहता हो, या फिर मोटी दीवार का खून निम्न चाप के साथ बहता है, पतले दीवार का खून उच्च चाप के साथ बहता है। क्या सही होता है ओटरी के लिए? तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, मोटी दीवार का जिसमें खून उच्च चाप के साथ बहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यूबीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? श्वेत रक्त कणिका होता है, जिसका हम इंग्लिश में बोले तो व्हाइट ब्लड कार्पुसल्स होता है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। और डब्ल्यूबीसी का कार्य क्या होता है? डब्ल्यूबीसी आपके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव रक्त में प्लाज्मा कितने प्रतिशत होता है?
तो रक्त में पानी की बात करें तो वो पैंसठ से लेकर सत्तर प्रतिशत तक होता है। और प्लाज्मा की बात करें तो सॉरी मानव शरीर में पानी की बात करें तो रक्त में नहीं, शरीर में पानी की बात करें तो पैंसठ से लेकर सत्तर प्रतिशत तक होता है। और रक्त में प्लाज्मा की बात करें तो वो पचपन प्रतिशत होता है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। हमारे शरीर में लाल रक्त कोशिकाएं कहाँ बनती है? लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण होता है अस्थि मज्जा में। और लाल रक्त कोशिकाओं का जीवन काल कितना होता है? लगभग 120 दिन का जीवन काल होता है। और आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का अनुपात कितना होता है शरीर में? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनने वाला 600 अनुपात एक होता है आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का अनुपात। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरबीसी का मतलब क्या होता है? लाल रक्त कणिकाएं, और डब्ल्यूबीसी का होता है सफेद रक्त कणिकाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइफाइड किस हिस्से को प्रभावित करता है? तो यह जब जो भी अब आने वाले क्वेश्चन है वो रोगों से संबंधित होंगे। तो ये पहला क्वेश्चन दिया गया है कि टाइफाइड किस हिस्से को प्रभावित करता है? यकृत, फेफड़ा, पेट या आंत। तो टाइफाइड आपके आंत को प्रभावित करता है। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निकट दृष्टि दोष किस कारण होता है? आइरिस के स्थान बदलने से, कमजोर मांसपेशी से, आंखों की पुतली के आकार में परिवर्तन या रेटिना की कमजोरी से। तो निकट दृष्टि दोष आपके आंखों की पुतली के आकार में परिवर्तन के कारण होता है। ऑप्शन नंबर सी में दिया गया, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। निम्न में से कौन सा संक्रामक रोग हवा से फैलता है? हवा से फैलने वाला रोग कौन सा होगा इनमें से? प्लेग, टाइफाइड, तपेदिक या हैजा। तो हैजा आपके दूषित जल से फैलने वाला रोग होता है। यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, तपेदिक रोग आपके हवा से फैलता है। प्लेग किससे फैलता है? अभी अभी बताया था आपको, चूहों से फैलने वाली बीमारी। ल्यूकेमिया एक मानव बीमारी है जो प्रमुख रूप से किसे प्रभावित करती है? रक्त कोशिका को प्रभावित करती है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा और इसी के कारण ब्लड कैंसर होता है। चिकनगुनिया किस परजीवी के काटने से होता है? चिकनगुनिया किसके काटने से होता है? मॉस्क्यूटो, स्वाइन, चिकन या बैक्टीरिया। तो किसके कारण होता है? मॉस्क्यूटो के काटने से होता है। ऑप्शन ए में दिया गया, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। पीलिया शरीर के किस अंग को प्रभावित करेगा? तो पीलिया आपके यकृत या लीवर को प्रभावित करेगा। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। कोलेरा या हैजा किसके कारण होता है? विविरियो कोलेरा, स्वाइन, चिकन या बैक्टीरिया। तो कोलेरा या हैजा आपके विविरियो कोलेरो के कारण होता है और यह दूषित जल से फैलने वाला रोग भी है। चेचक की बीमारी किससे होती है? जीवाणु से, गंदे पानी से, दूषित वायु से या विषाणु से। तो चेचक किससे फैलता है? आपके वायरस जनित या विषाणु जनित रोग है। ऑप्शन डी में दिया गया, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर का कौन सा अंग पोलियो से प्रभावित होता है? तो कौन सा अंग होता है? नेत्र, त्वचा, नाखून या तंत्रिका तंत्र। तो पोलियो से प्रभावित आपका तंत्रिका तंत्र होता है। ऑप्शन बी में तंत्रिका तंत्र है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया किसके कारण होता है? बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, वायरस या फंगस? तो बैक्टीरिया आपके प्रोटोजोआ के कारण, सॉरी मलेरिया आपके प्रोटोजोआ के कारण होता है। ऑप्शन बी में दिया गया तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। सिनकोना पौधे से कौन सा रासायनिक पदार्थ मिलता है? आपको बताया था अभी अभी पहले एक क्वेश्चन में कौन सा होता है, कुनैन प्राप्त होता है। ऑप्शन ए राइट होगा। और किससे प्राप्त होता है? सिनकोना की छाल से प्राप्त होता है। छोटी चेचक के कारण क्या है? कीट, जीवाणु, विषाणु या इनमें से कोई नहीं। तो छोटी चेचक का कारण आपके विषाणु है। कौन सा रोग जो अनिवार्य लसीकरण की वजह से समाप्त कर दिया गया है, कौन सा होगा वो आपका स्मॉल पॉक्स, पोलियो, हेपेटाइटिस या चिकन पॉक्स। तो अनिवार्य लसीकरण की वजह से चिकन पॉक्स को खत्म कर दिया गया। ऑप्शन सी डी में चिकन पॉक्स है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। एक्जिमा किससे संबंधित बीमारी है? हृदय, त्वचा, लीवर या इनमें से कोई नहीं। तो एक्जिमा आपके त्वचा से संबंधित बीमारी है। क्षय रोग किससे होता है? वायरस, बैक्टीरिया, कवक या फिर मच्छर। तो क्षय रोग किससे होता है? बैक्टीरिया से होता है। ऑप्शन बी राइट होगा। हैजा किससे फैलता है? हैजा आपको बताया था दूषित जल से फैलता है। ऑप्शन ए में पानी दिया गया, ऑप्शन ए राइट होगा। प्लेग बीमारी किससे फैलती है? प्लेग आपके चूहों द्वारा फैलने वाली बीमारी है, ये भी आपको बार बार बताया गया है। शरीर का कौन सा अंग पोलियो से प्रभावित होता है? यकृत, हाथ, पैर, आंख या इनमें से कोई नहीं। तो पोलियो से कौन सा प्रभावित होता है? अभी अभी आपको एक क्वेश्चन में बताया भी था कौन सा अंग प्रभावित होता है, तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है। तो आपके किसी भी ऑप्शन में नहीं दिया गया तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। अर्थराइटिस की बीमारी है, कौन सी बीमारी? अर्थराइटिस किडनी की, लीवर की, इनमें से कोई नहीं, या जोड़ों का सूजन। तो अर्थराइटिस आपके जोड़ों का सूजन होता है, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी बीमारी का उन्मूलन हो चुका है? कौन सी बीमारी है जिसका उन्मूलन हो चुका है? चेचक, टीबी, एड्स या मलेरिया। तो कौन सी का हो चुका है? चेचक का हो चुका है। ऑप्शन नंबर ए में दिया गया तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। बच्चों को पोलियो ड्रॉप्स किस आयु तक दिया जाता है? तो आप सभी जानते हो पाँच वर्ष की आयु तक दिया जाता है, आपने सभी ने पी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पैर और मुंह की बीमारी किसको होती है? पशुओं को होती है, जिसे खुरपका और मुंहपका भी बोलते हैं। आयोडीन की कमी से होने वाला रोग कौन सा होता है? गोइटर या घेंघा रोग होता है आयोडीन की कमी से। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। बेरी बेरी विटामिन बी और रिकेट्स विटामिन डी अभी अभी आपको बताया भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन, घेंघा रोग किसकी कमी से होता है? ये लो फिर उल्टा पूछ लिया, आयोडीन की कमी से होता है। आयोडीन की कमी से होने वाला रोग ये फिर से पूछ लिया, घेंघा, गलगंड, गोइटर एक ही होता है। ऑप्शन सी राइट होगा। निम्न में से कौन सा रोग जल जनित नहीं है? जल जनित कौन सा नहीं है? आंतरज्वर, अमीबियासिस, हैजा या दमा। तो कौन सा नहीं है? दमा इनमें से जल जनित नहीं है, बाकी तीनों जल जनित रोग हैं। इन्फ्लुएंजा बीमारी किसके द्वारा फैलती है? विषाणु, जीवाणु, बैक्टीरिया या इनमें से कोई नहीं। तो किसके द्वारा फैलने वाली बीमारी इन्फ्लुएंजा? आपके विषाणु द्वारा फैलने वाली बीमारी है। ऑप्शन ए में विषाणु है, तो ऑप्शन ए इसका क्या होगा? राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, एड्स किसके द्वारा फैलता है? तो एड्स आपको पता है किसके द्वारा फैलता है? एच आई वी नामक वायरस से फैलता है। ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस से फैलने वाला रोग है AIDS. Option number A right होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाइड्रोफोबिया किससे संबंधित होता है? एनीमिया, रेबीज, खसरा या फिर रतौंधी। तो हाइड्रोफोबिया किससे संबंधित है? आपके रेबीज से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी में रेबीज दिया गया, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। एच आई वी क्या होता है? एक विषाणु संक्रमण होता है जिससे एड्स फैलता है, अभी अभी आपको बताया भी है, ऑप्शन सी राइट होगा। वायरस क्या होते हैं? जैविक जंतु होते हैं, अजैविक जंतु होते हैं, प्रोटीन होते हैं या इनमें से कोई नहीं। तो वायरस वैसे देखें तो जैविक जंतु होते हैं, परंतु यदि बात आए सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी कौन होती है तो वो भी क्या होते हैं? वायरस होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य में आमतौर पर पाया जाने वाला कवक कौन सा होता है? कोलेरा, प्लेग, टाइफाइड या रिंग वर्म। तो आमतौर पर कौन सा कवक पाया जाता है मनुष्य में? रिंग वर्म पाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। ट्रेकोमा बीमारी शरीर के किस अंग से संबंधित है? ट्रेपो, ट्रेकोमा, मायोपिया, रतौंधी ये किससे संबंधित होती है? आंख से संबंधित होती है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। निम्न में से कौन सा रोग दूषित भोजन से होता है? कौन सा होता है आपके? टाइफाइड, टीबी, चिकन पॉक्स या इबोला। तो कौन सा होता है? टाइफाइड आपके दूषित भोजन से होता है। ऑप्शन बी राइट होगा यहाँ पे। निम्न में से कौन सा एंटीबायोटिक है? एम्पीसिलिन, एस्प्रिन, कॉम्प्लेक्स या इनमें से कोई नहीं। तो एंटीबायोटिक कौन सा है? इनमें से एम्पीसिलिन है, ऑप्शन ए राइट होगा। पेनिसिलिन क्या है? यह भी एंटीबायोटिक है, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा इनमें से। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीसीजी के टीके का प्रयोग किस में किया जाता है? टीबी में किया जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं? ट्यूबरक्यूलोसिस भी बोलते हैं। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। ऑप्शन सी में दिया गया, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दिया गया कि निम्न में से कौन सी बीमारी हवा प्रदूषण का कारण होती है? ल्यूकेमिया, अस्थमा, रेह्यूमेटिज्म या घेंघा। तो हवा प्रदूषण का कारण कौन सी होती है? अस्थमा बीमारी होती है।
लेप्रोस्कोपी का संबंध किससे है? लेप्रोस्कोपी का संबंध होता है आपके सर्जरी और रोग की जांच से संबंधित होती है। ऑप्शन नंबर डी में दिया गया, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रबर की उत्पत्ति किससे होती है? पॉलिस्टर से, रसायन से, पेड़ से या डीजल से? तो लेटेक्स नामक पौधे से रबर की उत्पत्ति होती है। ऑप्शन सी राइट होगा, पेड़ से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा ऊर्जा के नवीकरणीय स्रोत का प्रमुख उदाहरण है? कोयला, पेड़, पेट्रोलियम या सौर ऊर्जा। तो नवीकरणीय स्रोत का उदाहरण कौन सा हो जाएगा? सौर ऊर्जा हो जाएगा। बाकी ये क्या है? अनवीकरणीय स्रोत है आपके कोयला, पेट्रोलियम सभी। पेशाब में शक्कर या ग्लूकोज का पता लगाने के लिए किस प्रतिकर्मी का उपयोग किया जाता है? किसका उपयोग किया जाएगा? टोलेंस, बेयर्स, ब्रेडिस या फेलिंगस। तो किसका प्रयोग किया जाता है? ब्रेडिस का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। सबसे बड़ा अंडा किस पक्षी का होता है? तो ये आप सभी जानते हो, सबसे बड़ा अंडा किसका होता है? शुतुरमुर्ग का अंडा होता है। और सबसे बड़ी कोशिका भी शुतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका होती है। छत्रक क्या है? कवक है, फल है, पत्ती है या इनमें से कोई नहीं? तो छत्रक एक कवक है, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूध का दही में जमना किस बैक्टीरिया के कारण होता है? ये आपको बार बार बताया भी गया है कि दूध में दूध का दही में परिवर्तन किसके कारण होता है? लैक्टोबैसिलस के कारण होता है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में कुछ बैक्टीरिया द्वारा खाद्य से ऊर्जा मुक्त करने की क्रिया को क्या कहते हैं? जो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में श्वसन किया जाता है उसे अवायवीय कहते हैं और ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है उसे वायवीय कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी पर जीवन किन पर निर्भर करता है? पृथ्वी पर जीवन आपके कार्बनिक अणुओं पर निर्भर करता है, इसीलिए आपके जीवाश्म का पता लगाने के लिए, जीवाश्म की उम्र जानने के लिए किस पद्धति का प्रयोग किया जाता है? सी फोर्टीन का प्रयोग किया जाता है, जिसे कार्बन डेटिंग पद्धति भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीवाश्म क्या होता है? जीवाश्म क्या होता है? प्रयोगशाला में संरक्षित जंतु होता है, भूतकाल का मृत जंतु, भूतकाल का ऑर्गेनिक रेलिक या स्टफड जंतु। तो अभी अभी बताया था कि जीवाश्म की उम्र जानने के लिए क्या करते हैं? कार्बन चौदह पद्धति का प्रयोग करते हैं और ये क्या होती है? भूतकाल का मृत जंतु होता है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। प्रजनन कितने प्रकार का होता है? तो प्रजनन आप सभी को पता है कि दो प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब कोई गाड़ी चलती है तो वो क्या छोड़ती है? गाड़ी चलती है तो विषैली गैस छोड़ती है और वो कौन सी होती है? वो सी ओ होती है, जिसे क्या कहते हैं? कार्बन मोनोऑक्साइड कहते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड का सूत्र तो सी ओ टू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सजीव पदार्थों का अध्ययन करने वाला विज्ञान क्या कहलाता है? सजीव पदार्थों का अध्ययन करने वाला विज्ञान आप सभी जानते हो क्या कहलाता है? तो ये जीव विज्ञान कहलाता है। किस ऑप्शन में जीव विज्ञान है? ऑप्शन बी में है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। पौधे के पौधों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? वनस्पति विज्ञान कहते हैं। जंतुओं के अध्ययन को जंतु विज्ञान कहते हैं।
विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत मानव त्वचा का अध्ययन किया जाता है? डर्मेटोलॉजी आपको बताया भी था, ऑप्शन डी राइट होगा। उत्परिवर्तन म्यूटेशन का सिद्धांत किसने बताया था? किसने बताया था? डी वेरिस, डार्विन, नियो डार्विन या हार्वे? तो उत्परिवर्तन का सिद्धांत आपके डी वेरिस ने बताया था, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रत्येक जीव में उपार्जित लक्षणों के वंशानुगति के सिद्धांत किसने दिया था? लेमार्क और ट्रेविरेनस ने दिया था, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। रक्त परिसंचरण की खोज विलियम हार्वे ने की थी, ऑप्शन बी में हार्वे है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हरगोविंद खुराना को किस खोज के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? आनुवांशिक कूट से संबंधित इसने आर आर एन ए की खोज की थी, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्नस्ट हिकल ने निम्न में से किस नियम को प्रतिपादित किया था? विरासिता के नियम को प्रतिपादित किया था अर्नेस्ट हिकल ने, ऑप्शन ए में दिया गया, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। और इसके साथ ही आपके स्वास्थ्य विज्ञान के एक सौ पचहत्तर क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। और आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में हम रसायन विज्ञान के क्वेश्चनों को हल करेंगे और उसके बाद में हम भौतिक विज्ञान के करेंगे, फिर एक दिन इतिहास, फिर भूगोल, फिर राजनीति, और इस प्रकार इस पुस्तक को हम कंप्लीट कर देंगे। आशा है आपके ये आसानी से समझ में आए हैं और आपको अच्छे भी लगे होंगे। आपको ये सीरीज कैसी लग रही है? इसके अलावा जो आपकी गणित और रीजनिंग की क्लास चल रही है वो रोजाना चलती थी, चलती है और चलती रहेगी, वो बंद नहीं होगी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।